तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man और भाई आज भी मेरे पास काफी सारे स्टोरीज है पूरे यूट्यूब कम्युनिटी से, तो भाई वीडियो को एंड तक जरूर देखना। बस स्टार्ट करने से पहले गाइस, कल मैंने चेक किया कि आप में से 40% से भी ज्यादा लोग जो मेरे वीडियोस को देखते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखे हो। So if you are one of them and अगर आप मेरे वीडियोस को देखते हो एंड पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। एनीवेज, तो चलिए आज के फर्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं nomad shubham के बारे में। Now Nomad Shubham is an Indian vlogger जो डिफरेंट कंट्रीज में जाके ट्रैवल करते हैं एंड उसके व्लॉग्स अपलोड करते हैं। तो लास्ट कुछ दिनों से वो अपने चैनल में अफगानिस्तान व्लॉग्स अपलोड कर रहे थे एंड आप लोगों को पता ही होगा कल अफगानिस्तान से एक बहुत ही मेजर news आया which is Taliban ने अफगानिस्तान को ऑलमोस्ट फुल्ली कैप्चर कर लिया एंड अफगानिस्तान के जो प्रेसिडेंट थे वो भी कंट्री को छोड़ के एक डिफरेंट कंट्री में चल गए। तो आप लोग इससे ही जान सकते हैं कि कितना ज्यादा अनस्टेबल एनवायरमेंट है अभी उधर एंड किसी के लिए उतना सेफ नहीं है। तो अभी एक दिन पहले वो अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किए थे why I went to jail in Afghanistan, जहां पे वो बताया कि उनको अफगानिस्तान का जेल या फिर वहां का मिलिट्री स्टेशन ले जाया गया था for his own security reasons, उनको हार्म पहुंचाने के लिए ये सब नहीं किया गया था। तो ये वाला इंसिडेंट तो news से पहले हुआ था अबाउट the capturing, but जैसे ही अफगानिस्तान का news आया अबाउट काबुल बीइंग कैप्चर्ड, लोग उनके वीडियो में कमेंट करके पूछने लगे कि भाई आप सेफ हो कि नहीं, आप अफगानिस्तान से निकले कि नहीं। तो इन सारी चीजों के ऊपर रिप्लाई देते हुए वो अपने पोस्ट में ये कहे, lots of people are commenting in Afghanistan video that I should leave Afghanistan. Guys, I have already left and in Russia now, which probably means कि जो ये व्लॉग्स अपलोड किए थे वो कुछ दिन पुराने थे एंड वो ऑलरेडी अफगानिस्तान को छोड़ के रशिया पहुंच चुके थे तब तक। तो जैसा कि उन्होंने कहा, he is completely safe. Anyways, तो चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट गेमिंग news के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं PUBG Free Fire ban in Bangladesh के बारे में। जी हाँ, बांग्लादेश के हाई कोर्ट ने डायरेक्ट कर दिया गवर्नमेंट को कि PUBG, Free Fire and और भी कुछ एप्स जैसे कि TikTok, लाइकी, ये सबको बैन कर देना चाहिए फॉर 3 मंथ्स। मैं आप लोग को आर्टिकल से पढ़ के दिखाता हूँ कि उन्होंने क्या कहा। The high court today directed the government to put a stop to all kinds of destructive online games and apps like PUBG, Free Fire for the next 3 months to save children and adolescents from moral and social degradation. Basically वही सिमिलर रीजन कि ये सब एप्स को ज्यादा यूज करने से टीनेजर्स के सोशल लाइफ वगैरह को हार्म पहुंच रहा है। आगे इस आर्टिकल में ये लिखा हुआ है कि कोर्ट ने अभी 10 दिन दिया हुआ है एक्सप्लेन करने के लिए कि why these apps shouldn't be banned. बाकी इसके बारे में आप लोग को और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं एक आर्टिकल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, आप जाके देख सकते हो। बट यार रिसेंटली मैंने अपने चैनल में एक वीडियो बनाया था, अगर आपने देखा होगा तो आपको पता होगा अबाउट Free Fire. तो पहले तो pubg mobile and TikTok इनको ही नेगेटिव अटेंशन मिलता था फ्रॉम मीडिया, बट लास्ट कुछ हफ्तों से Free Fire को भी आपने देखा होगा कि बहुत टारगेट किया जा रहा है and this is a big example of it जो बांग्लादेश में अभी हुआ। इसके बारे में आपका क्या पर्सनल ओपिनियन है मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। And while we are on the topic of gaming, तो चलिए बात कर लेते हैं bgmi के बारे में। तो bgmi आज पोस्ट करके बताया कि उनके 50 मिलियन डाउनलोड्स हो चुके हैं। उन्होंने कहा 50 million downloads, what a journey, congratulations to all. So या काफी कम टाइम में उन्होंने ये माइलस्टोन अचीव किया। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं a2motivation Arvind Arora के बारे में। तो कल वो अपने चैनल में लाइव आए थे एंड लाइव में उन्होंने कुछ अनाउंसमेंट्स दिया। उन्हीं में से एक बड़ा अनाउंसमेंट मैं आप लोग को सुना देता हूं कि उन्होंने क्या कहा।
करूंगा। और बाकी जितने भी कोचिंग सेंटर हैं, अगर आप उनके ओनर से कहें तो मैं उनसे बात करने को तैयार हूँ।
वहां पर हर एक बैच में अगर दो सीट रिजर्व होती है तो या तो हम पैसा भरेंगे या उनकी पब्लिसिटी करेंगे, ये मैं आपको वादा करता हूँ, उनको कहीं नुकसान नहीं होगा। तो सिर्फ आप हर एक कोचिंग के ओनर को ये शेयर करके बोलिए कि आप अपने हर एक बैच में दो सीट, दो सीट आप रिजर्व करके रखिए। और वैसे हिसाब से क्या होना चाहिए कि अगर कोई भी कोचिंग करा रहा है ऑनलाइन तो दो सीट जिनके घर पे शहादत हुई है उनके लिए रिजर्व होनी चाहिए, और किसान के बच्चों के लिए दो सीट रिजर्व होनी चाहिए, और कम से कम दो बच्चों को जो बहुत बिलो पॉवर्टी में आते हैं, जिनकी घर की हालत ठीक नहीं है, उनको दो सीट उनके लिए रिजर्व होनी चाहिए हर एक बैच। आपको लगता है कि आ, नहीं इसकी फीस भी कहीं से लेनी है तो आप a2 motivation के साथ जुड़िए, हम आपको फीस देंगे या फिर आपको पब्लिसिटी देंगे, दोनों में से एक, आपके एक पैसा नहीं लेंगे, ये मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ। और।
इतना ही नहीं, आज उन्होंने 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स का भी माइलस्टोन अचीव कर लिया। सो या many congratulations to him for this. तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं सौरभ जोशी के बारे में। तो आपको याद होगा सौरभ जोशी बोले थे कि उनका एक म्यूजिक वीडियो आने वाला है एंड ये म्यूजिक वीडियो कब रिलीज होने वाला है उन्होंने बताया, आप खुद उनसे ही सुन लीजिए।
कि जो सौरदा का गाना आ रहा है कैमरे के पीछे, सौरदा कैमरामैन, गाना आ रहा है वो
तो वो हम रिवील कर देते हैं कि किस डेट को आएगा वो गाना, तो पीयूष बताएगा।
ट्वेंटी फोर्थ अगस्त।
तो आज है थर्टीन अगस्त, तो ट्वेंटी फोर को अराउंड दस दिन में गाना आ जाएगा ट्वेंटी फोर को, तो याद रखना। और उसका पोस्टर भी एक दो दिन में मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे रिवील कर दूंगा। पोस्टर इतना मस्त बना है ना, और बिहाइंड the scene वाला व्लॉग भी मैं डाल दूंगा, पहले ही डाल दूंगा गाना आने से पहले, तो आपको थोड़ा बहुत हिंट मिल जाएगा कि गाने में क्या क्या होगा, तो उसके लिए भी वेट करना। एक्साइटमेंट हो रही है गाने की, अब दस दिन में से वेट नहीं हो पाएगा यार।
एनीवेज, तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं Anisha Dixit के बारे में। तो Anisha Dixit को कल थोड़ा सा हेट मिला था। उसका रीजन ये था कि वो अपने पोस्ट में एक फोटो शेयर की थी जिसमें वो इंडिया का फ्लैग उल्टा पकड़ी हुई थी, तो लोग उनको अब्यूज कर रहे थे, हेट दे रहे थे। तो इसके ऊपर रिएक्ट करते हुए उन्होंने क्या कहा आप खुद सुन लीजिए।
कम्युनिटी पे एक पोस्ट डाला था, एक इंडिपेंडेंस डे पोस्ट डाला था, और उसमें ना गलती से मैंने इंडियन फ्लैग को ना उल्टा पकड़ लिया था और उसको मैंने पोस्ट कर दिया था। और you know एक गलती हो गई मुझसे, और बहुत तुम लोग में से बहुत सारे लोगों ने बोला भी कि दीदी आपने झंडा उल्टा पकड़ा है, you know please watch out, जो कि ठीक है। पर दूसरी तरफ ऐसे बहुत सारे लोग थे जिन्होंने मुझे गालियां दी, मतलब देख तू कैसे झंडा पकड़ी है, कुतिया, तू देश को डिसरिस्पेक्ट कर रही है। मतलब यार गाइस देखो, मिस्टेक्स हो जाती है, पर गालियां देने का मतलब तुम्हें कोई हक नहीं है यार। अब्यूज क्यों कर रहे हो, उससे तुम लोगों को क्या मिलेगा? You know imagine तुम्हारी मम्मी तुम्हारी बहन को कोई ऐसे अब्यूसिव वर्ड्स बोलेगा तो तुमको कैसा लगेगा? देखो तुम लोग बस पॉइंट आउट, अच्छे से पॉइंट आउट कर ले करो, नो प्रॉब्लम, अब्यूज मत करो गाइस।
तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं round to hell के बारे में। तो मैंने आप लोग को बताया था अपने एक रिसेंट वीडियो में कि round to hell 1959 numbers लिख रहे थे अपने स्टोरी में, बट वो बता नहीं रहे थे कि इसका मीनिंग क्या है। बट फाइनली आज हम लोग को इसका मीनिंग पता चल गया है। बेसिकली ये इनका नेक्स्ट वीडियो का टाइटल है। जी हाँ, आज वो अपने सेकंड चैनल में इसका टीजर अपलोड कर दिया, 1959 official teaser. And honestly personally मेरे को तो लग रहा था कोई मूवी का ट्रेलर तो नहीं है ये। इवन उन्होंने भी अपने पिन कमेंट में ये लिखा था थिएटर में रिलीज करे क्या। आप ये टीजर देखोगे तो आप लोगों को खुद समझ आएगा what I mean. But या जिन्होंने देखा मेरे को बताना are you excited for this video और नॉट। तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो first of all your study ने कंप्लीट कर चुके हैं 100 के सब्सक्राइबर्स, देन फूडी वी ने कंप्लीट कर चुके हैं 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स, देन अंशु बिष्ट ने भी कंप्लीट कर चुके हैं 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स, देन मिथपैट ने कंप्लीट कर चुके हैं 9 मिलियन सब्सक्राइबर्स, एंड फाइनली मैं हूं मोगैम्बो को मिल चुका हूं उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब एक इंटरनेशनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं एलन बेकर के बारे में। तो एलन बेकर का एक एनिमेशन चैनल है विच इज वेरी पॉपुलर, इनको millions of millions of views आते हैं। कुछ दिनों पहले वो पोस्ट करके बताया कि उनका चैनल हैक हो गया था। अब कैसे हुआ मैं आप लोग को बताता हूँ। बेसिकली उनको एक मेल आया विच लुक्स लाइक कि गूगल की तरफ से यह मैसेज आया, बट ऑफ कोर्स वो गूगल के थ्रू नहीं होता है। इसमें कुछ लिंक्स वगैरह होने से अगर आप छेड़खानी करोगे तो your account will be in danger. But fortunately वो यूट्यूब सपोर्ट से बातचीत करके अपना चैनल वापस ले लिए। सो या चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। एंड अगर आपको मेरे को कोई news भेजना हो तो first link in the description, वहां से जाके अगर आप कोई पर्टिकुलर news मेरे को सबसे पहले भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो ऐसे सपोर्ट करते रहना मेरे चैनल को। Until the next video, bye bye.